प्रेम से बुलिये शिश्रियानन्द मैमात की जब चेष्टा के बीच में हो तब चेष्टा करने की जरूरत है कब वह वक्त आएगा कोई नहीं जानता बाड के पानी की भाती आता है और सब बहा ले जाता है तुम्हारा कर्तव्य है प्रयत्न करते रहना जब तक तुम्में बुद्धी है तब तक प्रयत्न करना ही करणिय है समय की अपेक्षा करना और उनके ध्यान में रहना दोनों ही ठीक है प्रश्न कृपा सृपा कुछ नहीं है अपना काम बिना स्वैम किये कोई उपाय नहीं है दूसरा भक्त यह जो काम करते आ रहे हैं यह भी उनहीं की कृपा है मां हसते हुए दूसरे विक्ती से बोली पिताजी बात क्या है जानते हो एक ऐसी अवस्था होती है जब कृपा का बोध होता है जब तक वह अवस्था नहीं आती तब तक यही वह सोचते हैं कि मैं ही सब कर रहा हूँ यही और क्या? असल में यही बात सच है कि बिना उनकी कृपा से कोई सोच नहीं सकता प्रश्न मां हम लोगों का सचमुच होगा? मां जरूर होगा तुम लोग नहीं होगा नहीं होगा यह भावना मन में कभी न लाओ देखते नहीं कि भगवान को सोचते सोचते तत भवापन हो जाने में आता है इसलिए नहीं होगा नहीं होगा सोचने की जरूरत नहीं होगा होगा सोचते रहने पर हो जाता है संशय करना पाप है तुम लोग चिंतित क्यों हो सभी का ही होगा प्रश्न मा अहंकार आदी उन्होंने हमारे भीतर क्यों भर दिये हैं मा किसने भर दिये हैं वह भी तो उन्हीं का ही एक रूप है तुम भी तो वही हो बड़े मजे की बात है तुम सोचते हो तुम उनसे अलग हो मनश्य जन पाकर कुछ भी ना करना क्या उचित है हर कोई पशु पक्षी की तरह अपना पेट भरता है मान लो आज मजे में हो पर कल हजार दुख के पहाड ना तूट पढ़ेंगे इसकी निस्चित्ता क्या है इसलिए कहती हूँ कि इसके लिए पेंशन का प्रभंद करो यह पेंशन जब तक श्वास है तब तक मिलता रहेगा और वह पेंशन कभी नश्ट नहीं होगा प्रश्न मा शरीर की रक्षा की जरूरत होती है अगर शरीर नहीं रहेगा तो साधन भजन कैसे करूँगा मा शरीर रक्षा क्यों करोगे उस और ध्यान देने की जरूरत है अगर मन में यह रहे कि उन्हें बुलाऊंगा इसके लिए शरीर रक्षा की जरूरत है तो उतना जरूर करोगे पर भोग के लिए नहीं ड्यूटी पुरा करते चलो उनकी ओर लक्ष बनाए रखो प्रश्न स्त्री पुत्र का पालन यह भी भला कोई ड्यूटी है किसकी पतनी किसका पुत्र कौन लालन पालन करता है मा अगर यह बुद्धी ठीक ठीक रूप से जन्म ले ले तो फिर क्या बात है चैतन देव ने तो माता अस्त्री सभी को छोड़ दिया था लेकिन सभी चैतन देव नहीं है इसलिए जो लोग पतनी पुत्रादी के साथ हैं उनकी जरूरत सेवा बुद्धी में है अर्थात यह सब उनकी ही सेवा कर रहा हूँ इस भावना को लेकर ग्रहस्ती चलानी चाहिए और कहना यह है कि जितने दिनों तक सयम वरत लिया जा सके महीने में दो चार दिन या जिन में शक्ती है वे एक महीने तक ले इन दिनों शुद्ध रूप से रहूँगा यह संकल्प लेना चाहिए भोजन जितना शरी रक्षा के लिए आवशक हो करें भोग के लिए भोजन ना हो सोना तब चाहिए जब नीन सताए सद्ग्रंथ पाठ नाम या अन्य कोई सत्चिंता में समय गुजारना चाहिए सत्य बात सत्य वहवार की और लक्ष करना चाहिए मुम्किन है एक दिन ठीक से ना हो पर अभ्यास करते करते बाद में यह कारे कठिन मालूम ना होगा बल्कि आनंद मिलेगा इसलिए कहती हूँ कि ताप सहा है ना यानी तपस्या भगवान के लिए तपस्या करो अर्था ताप को सहन करो गुरू कौन है ना केवल पिता माता बल्कि जिनके निकट हम लोग गुड विशय की जानकारी प्राप्त करते हैं वे सभी गुरू है जो मार्ग का जरासा भी पता देते हैं वे ही गुरू है जो बंध है वही जीव है गुरू के वाक्यों में अविचलित निष्ठा रखना इस मार्ग में सहता पहुचाती है एक अम्ब्रम्ह द्यूतियम नास्ती एक आत्मा और क्या? प्रश्ण मा भगवान के नाम और बीज में क्या अंतर है? मा बीज मंत्र में गुरू शक्ती से शरीर में जहंकार होता है और मंत्र चैतन्य होकर उसी लक्ष की ओर पहुच जाता है साधरन नाम में भी यही भावना उत्पन होती है अगर भाव के सहित किया जाए तो नाम शक्ती में भाग्या नुयाई गुरू प्रकट होने पर सब कुछ हो सकता है नाम और बीज में गुरू शक्ती रहने पर प्रतेक में कारपून हो सकता है श्वास के साथ नाम का योग रखते हुए नाम करते रहो या अभ्यास मन में स्थिर्ता उत्पन करता है इसके अलावा हम लोगों में जो प्राण वायू है वही तो समस्त विश्व को आच्छादित किये हुए है उसी महान भाव के अंतरगत आने पर अंत में वही सुरोत ही एक दिन उनकी ओर ले जाएगा एक बार अपने को उस सुरोत में डाल दो प्रश्न श्वास श्वास में कैसे नाम कर सकता हूँ क्रपया इसे अच्छी तरह समझा दीजिए मा कभी कभी प्रती श्वास के प्रती लक्ष रखते हुए श्वास के प्रतेक ताल पर नाम लेते रहो एक बार सांस लेने और एक बार फेखते समय किसी किसी का माथा गरम हो जाता है अधिक देर तक इस तरह नाम लेने में वे असमर्थ हो जाते हैं इसका क्या कारण है जानते हो ब्रम्हचरे का अभाओ सिर्फ एक इसी आश्रम के नश्ट हो जाने के कारण सभी आश्रम नश्ट हो जाते हैं जो लोग या अनुभव करेंगे कि उनका माथा गरम हो गया है उन्हें इस तरह नाम करने की जरुरत नहीं है ऐसे लोग श्वास की और लक्ष रखते हुए सुधी ही इन स्थिती में बैठकर नाम भीतर ही रखें श्वासों के साथ करने की जरुरत नहीं है हर कोई सब कुछ सहे नहीं कर पाता इस तरह स्थिर बैठे रहने पर काम हो जाएगा दूसरी और कहा जाता है कि मन, मंत्र, श्वास को एक कर लो हम जो श्वासवायू लेते हैं अगर गौर से देखो तो देखोगे कि इस श्वासवायू के साथ ही सभी के साथ सभी का योगा योग है हम सब तो एक ही स्थान से श्वासवायू ले और फेक रहे हैं इस हिसाब से सभी के साथ सभी का युगायोग बना हुआ है साधू या महत्मा चाहे जो भी हो सभी के साथ सभी प्राणवाई रूप में युक्त है तुम लोग में जितनी शक्ती है किये जाओ इसके बाद बगैर उनकी कृपा के कुछ होता नहीं यह अत्यांत सत्य बात है प्रेम से बुलिए शिश्यानंद वैमात की